यह गुयदोसिंग एक विदेशन सबस्टेन है कि यह सटलाइड इस एफेज एफ-डिशन फिलड इत पास एक पार्टिक्ल ससे लाइड घुम रहा है तो उससे एक पाइटिकल को प्रजेट करना है ताकि वापीस ना आए तो आपको वेलोस्टी में मीनिमम कितना इंक्रीस करना पड़ेगा क्वेश्चन में पूश्च रहे हैं अब और अर्बिटल इस पर कहा होगा और अर्बिटल इस पर इतनी है तो एनर्जी रिक्वाइट कि इतनी होनी सब्सक्राइब करेंगे तो अब अगर हमें पता करना है कि कितना वेलास्टी देनी पड़ेगी ताकि इसकेप कर जागे तो एट अर्फ सर्फिस आर्क वेलोस्टी अर्क बड़ाबर होगी तो एक्स्टर्नल वेलोस्टी जो आपको दिरना पड़ेगा एक्स्ट्रा वेलोस्टी एडिशनल वेलोस्टी रिक्वाइड उसको इसमें सिसो घटाना पड़ेगा तो मैंने इसमें सिसो घटा दिया घटाएंगे तो रूट जी एम अपान क्या बाहर आ जाएगा फिर क्या इतना minimum speed देनी पड़ेगी, तब जाके ऐसा होगा, क्योंकि अगर अर्थ हमारा ऐसे घुम रहा है, तो आपको इसी direction में, satellite अगर ऐसे घुम रहा है, तो satellite के ही direction में आपको velocity देनी पड़ेगी, minimum velocity तब ही जाको escape कर पाएगा, minimum इतना देना पड़ेगा, अगर आप किसी और direction देंगे, तो आपको इससे इज़र देना पड़ेगा, क्योंकि कोई चीज़ ऐसे जा रही है, उसकी velocity अगर आपको root 2 times करनी है, तो उसी direction प्रोजेक्ट करेंगे, तो ज्यादा कम से कम velocity देके, आप उस direction में root 2 times कर देंगे, लेकिन अगर किसी और direction प्रोज गिन करें, तो इस case में आपको minimum addition velocity देनी पड़ेगी, जो कि root 2 minus 1 root gr कर ब्रावड होगा, जो कि option number 1 में दीख रहा है, अब आते, question number 47 पे, 47 गैलोडोमीटर का best question है, ये, अमीटर बनाना इसमें, क्यारा है कि गैलोमीटर का resistance 100 ohm है, maximum reflection current 1 milliampere है, तो अगर हम चाहते हैं कि उसका अमीटर बनाना 10 ampere range थक्का, तो कितना sun resistance यूज करना पड़ेगा, तो सबसे पहले हमला, अमीटर का structure समना दिया, तो आपको अमीटर बनाना है, तो सबसे पहले आप अमीटर बना लेते हैं, ये sun resistor है, इसमें 10 ampere का current आ रहा है, अगर अमीटर का resistance कितना है, 100 ohm है, तो इसमे कितना current maximum flow कर सकता है, इसका current आएगा maximum उसकी value आएगी, कितना, 1 milliampere, तो 10 power minus 3 amperes, तो अगर इतना ampere current इसमें जा रहा है, तो इसमें जो current flow करेगा, अगर 10 ampere में से इसको घटाएंगे वह तो इसमें flow करेगा, तो 10 ampere में से इसको घटाने का कोई मतलब ही नहीं है, क्योंकि इसको बहुत ही कम है, तो इसमें current लगबग क्या हो जाएगा, 10 ampere, चुकि यह resistor, यह resistor parallel है, तो आप क्या लखेंगे, I into R, बराबर यहां का I into R, तो I कितना है, 10 power minus 3 into R कितना है, 100, बराबर यहां पे, 10 into S, तो यहां से S के बलू किया जाएगी, 10 power minus 2 ohm आचाएगी, जिसके ब अपसें टुमें दिखाइदे रहा,